हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोगों को पता है हम, हम जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री पढ़ रहे हैं। हमने अब इससे पहले चार पार्ट पढ़े हैं। Part 1 में हमने पढ़ा था ओरिजिन किस तरह से हुआ जम्मू कश्मीर का। Part 2 में हमने पढ़ा हिंदू रूल किस तरह से आया था। पार्ट सेकंड में हमने पढ़ा मुस्लिम मुगल रूल किस तरह से हमारे स्टेट में रहा। उसके बाद हमने पढ़े Afghan Sikh और डोगरा रूल। लेकिन ये सब चीज़ें थी आपकी 1947 से पहले। ऐसा क्या हुआ कि हमारी स्टेट 1947 के बाद इतना ज़्यादा हर डिस्प्यूट में घिरी रही, तो आज हम इसको पढ़ेंगे इस लेक्चर में। तो आपको हम मैं एक और चीज़ बता दूं वीडियो स्टार्ट करने से पहले, इस संडे को हमारा लाइव क्विज होगा हमारे यूट्यूब चैनल पे, ना कि टेलीग्राम पे। आमतौर पे हमारे होते थे जो टेस्ट लाइव वो होते थे टेलीग्राम पे, इस बार हम लाइव आएंगे यूट्यूब पे। आपको अगर कोई भी डाउट होगा तो आप हमसे यूट्यूब पे लाइव पूछ सकेंगे और मैं कोशिश करूंगा मैं आपके जितने भी डाउट आते हैं कंप्यूटर सेक्शन को लेके तो वो मैं वहीं क्लियर करूंगा। और ये जो आपके होंगे पूरी सेक्शन का टेस्ट होगा, 30 एम सी क्यूज़ इसमें आपके होंगे। तो किस तरह से चीज़ें चलेंगी मैं आपको एक बार पहले फिर से बता दूंगा। जो लोग नए वो हमें इन जगह पे फॉलो कर सकते हैं। और जो लोग स्टडी मटेरियल की बात कर रहे थे तो उन्हें मैं बता दूं, आप Oliveboard की ऐप से ही स्टडी मटेरियल भी ले सकते हैं, जो आपको बाकी जो बाज़ार में रेट चल रहे हैं उससे बहुत सस्ता मिल जाएगा। आपको हर एक सिलेबस की तरह मिल जाएगा। उसके अलावा आप लोग मॉक टेस्ट जो हम लोग दे रहे हैं वो 5 तारीख को होगा, और जो सेक्शनल टेस्ट हैं वो आपकी तैयारी के लिए आप लोग अपनी तैयारी करते रहें और सेक्शनल टेस्ट अपने हिसाब से देते रहें। तो ये चीज़ें आप ले सकते हैं। इसके अलावा आपको फ्री लेक्चर्स तो हम प्रोवाइड करने की कोशिश कर ही रहे हैं। अब हम बात करते हैं आज के टॉपिक पे। पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूं कि 1846 में क्या हुआ था। 1846 में महाराजा गुलाब सिंह जी आए थे एज अ डोगरा रूलर, जिन्होंने हमारी स्टेट को खरीदा था। किससे? ईस्ट इंडिया कंपनी में ट्रीटी ऑफ अमृतसर के तहत। और कितने रुपए में अगर ये डील हुई थी तो मैं आपको बता दूं ये हुई थी 75 लाख। ये उस टाइम के 75 लाख रुपीस हैं। आप सोच भी नहीं सकते कि आज की डेट में उसकी वैल्यू कितनी होगी। तो इतनी अमाउंट में हमारी पूरी स्टेट जो थी वो महाराजा गुलाब सिंह ने खरीदी। चीज़ें किस तरह से चली, 1930 में जो कश्मीरी मुस्लिम थे वो बहुत ही ज़्यादा अनहैप्पी थे महाराजा हरि सिंह से। जो उनका रूल चल रहा था, हरि सिंह, गुलाब सिंह, प्रताप सिंह, रणबीर सिंह, इन सब के बारे में आप पुराने लेक्चर्स देखें आपको सब क्लियर हो जाएगा। और अगर आपको इन पर्सनालिटीज़ के बारे में अलग से पढ़ना है तो आप इस आई बटन पे जाएं, जो हमने पॉपुलर पर्सनालिटीज जे एंड के की करवाई है, आप वहाँ पे पढ़ सकते हैं, आपको ये चीज़ें दिख जाएंगी। तब क्या था, तो जब ये चीज़ें चलना शुरू हुई थी हरि सिंह के रूल में, तो बहुत सारी चीज़ें थी जो लोग फील करते थे उस समय कि ये सारी आ, इनके खिलाफ हैं। तो इन सब चीज़ों का जो भी फ़ायदा उठाया या जो आवाज़ उठाई, अगर हम बात करें तो वो पहली जम्मू कश्मीर की जो मेजर पॉलिटिकल पार्टी के रूप में आई वो आई थी हमारी नेशनल कॉन्फ्रेंस। तो इनके फाउंडर कौन थे? शेख मोहम्मद अब्दुल्ला। इनके बारे में भी हमने पूरा एक्सप्लेन किया है हमारी पॉपुलर पर्सनालिटीज़ में। तो एक अलग से मूवमेंट इन्होंने चलाई थी, वो थी the quit Kashmir movement against the Maharaja is launch. तो, तो 1930 में आप देख सकते हैं देश आज़ाद नहीं था, जम्मू कश्मीर वैसे अलग था। तो बहुत सारी चीज़ें हर जगह हो रही थी इंडिया में भी कि किस तरह से आज़ादी ली जाए। 1930 में कश्मीर में और जम्मू में ये चीज़ें इस तरह से स्टार्ट करने की कोशिश की गई थी कि किस तरह से महाराजा का रूल ख़त्म किया जाए। तो उस सब के बाद अगस्त 1947 में क्या हुआ, सब लोगों को पता है 15 अगस्त 1947 को हम लोगों को आज़ादी मिली। लेकिन आज़ादी मिलने के बाद क्या हुआ, पाकिस्तान बन गया अलग, इंडिया बन गया अलग। और पाकिस्तान क्या था, मेजॉरिटी मुस्लिम कंट्री बनी थी, मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री बनी थी। और इंडिया की जो जितनी भी प्रिंसली स्टेट हैं जो ऑफिशियली इंडिया के साथ नहीं जुड़ी थी या पाकिस्तान के साथ नहीं जुड़ी थी, तो उन्हें तीन ऑप्शन दे दिए गए थे कि या तो वो चाहें तो आज़ाद रह सकते हैं, या वो चाहें तो इंडिया में आ सकते हैं, या पाकिस्तान के साथ जुड़ सकते हैं। तो तीन ऐसी स्टेट्स थी, ये आपको नाम ऐसे भी याद रखना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट भी हैं और आपसे पूछा जा सकता है कहीं भी ना कभी ना कभी किसी ना किसी एग्जाम में, जिन्होंने डिसाइड किया था कि वो नहीं रहेंगे किसी के भी साथ। तो एक तो थी आपकी जूनागढ़, एक थी हैदराबाद और एक थी आपकी जम्मू और कश्मीर। जो उस समय के इंडिया के होम मिनिस्टर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो उन्होंने बहुत काम किया और कोशिश की कि किसी तरह से ये प्रिंसली स्टेट इंडिया को ज्वाइन कर लें। आप लोगों को बता दूं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट था इनके लिए कि इन तीनों को करना एक साथ, क्योंकि ये हर एक जगह की अपनी अपनी अलग पहचान है। अगर आपने इंडिया का मैप देखा होगा तो आपको पता है जम्मू कश्मीर सबसे टॉप पे है, हैदराबाद कहीं बीच में है और जूनागढ़ कहीं इस साइड है। तो ये तीनों जगह अगर एक देश में, जो पूरा एक देश है उसमें अलग रहना चाहती हैं, तो वो अपने आप में ही देश के लिए बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि अगर आपको कहीं ट्रैवल करना है, ट्रेड करना है, तो उनके अलग चार्जेस, अलग उनके टैक्सेशन। तो ये बहुत ज़रूरी था कि ये सबको एक साथ मिलाया जाए। तो इन सब के लिए काम किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। 31 अक्टूबर के दिन इनका जन्म दिवस होता है और इसी वजह से नेशनल इंटीग्रिटी डे भी उसी दिन मनाया जाता है, ताकि यूनिटी डे भी हम इसे कहते हैं कि इन्होंने पूरा देश को एक किया था।
इस सब के अलावा क्या हुआ फिर, आपको पता है जम्मू कश्मीर ने डिसाइड किया था, जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बता, बताया था, बहुत सारा काम हमारी स्टेट में इस तरह से हो रहा था कि जो हमारी प्रॉब्लम्स आ रही थी, हमने MuslimPeriod में पढ़ी थी चीज़ें कि और मुगल पीरियड में पढ़ी थी कि प्रॉब्लम्स आ रही थी। सिख रूल में भी क्या था, नेचुरल जो डिज़ास्टर्स होते थे उनका कोई सोल्यूशन नहीं ढूंढा जाता था, उन्हें छोड़ दिया गया था उसी तरीके से जिस तरह से वो थे। और बहुत सारे लोग जो थे कश्मीर को छोड़ के रेस्ट ऑफ इंडिया में आना शुरू कर गए थे, जिसकी वजह से जो पॉपुलेशन थी वो 9 लाख से सिर्फ 2 लाख के करीब करीब रह गई थी हमारी जम्मू कश्मीर में। तो इन सब का एक सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश की गई थी। कहा डोगरा रूलर के टाइम क्यों की गई थी? क्योंकि वो चाहते थे कि ये जो एक जगह है ये इसे अलग से बसाए और इसे आज़ाद रखें सब चीज़ों से और इसे एक अलग कंट्री के रूप में रखें। लेकिन क्या ऐसा हुआ अक्टूबर 1947 में जो ये चीज़ ऐसे नहीं हो पाई? अक्टूबर 1947 में जो आर्म ट्राइब्समैन थे, जिन्हें हम कबीली अटैक भी कहते हैं, पाकिस्तान से इंडिया में या जम्मू कश्मीर में उन्होंने एंटर करने की कोशिश की और उन्होंने बहुत ही ज़्यादा ये चीज़ की कि जिसके खिलाफ वो थे, उन्होंने बहुत सारी लूटपाट शुरू कर दी जब वो जम्मू कश्मीर में एंटर किए। आपको करंट अफेयर्स के पार्ट देखने होंगे जम्मू कश्मीर के, जिसमें आपको मैंने दिखाया है कि जब राजौरी को वापस कैप्चर किया गया था उसे हम राजौरी डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। जब पुंछ को वापस से रीच कैप्चर किया गया था इनसे तो उसे पुंछ डे के अकॉर्डिंग किया जाता है। अब देखते हैं कितने लोगों को ये चीज़ें याद है। आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि राजौरी डे और पुंछ डे कब मनाया जाता है इंडिया में। तब हुआ क्या था, उस समय जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल, उन्होंने एक शर्त रखी थी हरि सिंह के सामने कि सेना यहाँ से वहाँ जम्मू कश्मीर में बचाने के लिए सिर्फ एक ही शर्त पे जाएगी, जब वो साइन करेंगे इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, कि वो चाहेंगे कि अगर जो आपको मैंने बताया कि जिस तरह से जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान की तरफ से बहुत सारे लोग आ चुके थे जिन लोगों ने हमला कर दिया था और लूटपाट मचाना शुरू कर दी थी, बच्चे नहीं देखते थे, बूढ़े नहीं देखते थे, उन सबको किस तरह से रोका जाए, इसके लिए ये भागे कहाँ पे हरि सिंह इंडिया के पास कि हमें बचा ले और हमें मदद करे। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने एक ही शर्त रखी थी कि जब वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को साइन करेंगे इन फेवर ऑफ इंडिया, तभी ये जो चीज़ें होंगी वो वापस इंडिया की तरफ से जो इंडिया की डिफेंस फोर्सेस हैं वो जाएंगी कश्मीर में इसका सॉल्यूशन ढूंढने।
तो हरि सिंह ने एक चीज़ कही थी वहाँ पे जब ये चीज़ साइन की उनके पास, क्योंकि कोई और ऑप्शन था नहीं, तो उन्होंने जो उनके साथ गए थे वहाँ पे उन्हें रात को एक चीज़ कही थी कि अगर सुबह जम्मू कश्मीर में इंडियन फोर्सेस नहीं आई तो उन्हें रात को सुबह उठने से पहले गोली मार दी जाए। तो ये उन्होंने कहा था। तो इंडियन फोर्सेस कश्मीर में एंटर हुई, उन्होंने उन्हें निकालने की कोशिश की जो ट्राइब्समैन घुस चुके थे, और इसी के साथ जो पूरा कन्फ्लिक्ट है, आर्म कन्फ्लिक्ट, वो कंटिन्यू हो गया। इंडियन ट्रूप्स वहाँ पे गई और हरि सिंह ने साइन किया इन इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन अक्टूबर 1947 में। अब इसके बाद जनवरी 1948 क्या है, जब आप ये सब चीज़ें चल रही थी, इंडियन आर्मी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पूरा एक्शन ले रही थी, तो उस समय क्या हुआ, तो इंडिया ने ही इशू को क्या किया, जवाहरलाल नेहरू जी ने ही क्या किया, वो इशू को उठा के ले गए यूनाइटेड नेशंस के पास, raising concern over Pakistan force occupation of parts of Kashmir. और यूएस ने सजेस्ट किया जो चीज़ वो इंडिया और कश्मीर पाकिस्तान उन दोनों पे एग्री नहीं कर पाई और उन्होंने डीमिलिटराइज नहीं किया रीजन को, और उसके बाद ही ये कौन जो पूरा कन्फ्लिक्ट था वो चलना शुरू हुआ 1948 से। अब मार्च 1948 में क्या हुआ, इंडिया का पार्ट बन चुके थे हमारे जम्मू कश्मीर। उस समय जो पॉपुलर थे, मैंने आपको बताया 1930 में कौन थे, शेख अब्दुल्ला। उन्होंने पूरी कोशिश ये रखी और उनकी बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग थी जवाहरलाल नेहरू के साथ, और उन्हीं के अंडर जब इंडिया का पार्ट बना जे एंड के, तो 1930 में कौन बने थे प्राइम मिनिस्टर, तो वो थे शेख अब्दुल्ला। मार्च 1948 में प्रेसिडेंट के रूप में उन्होंने शपथ ली। जनवरी 1949 में क्या हुआ, तो 1949 में क्या हुआ, यूएन ने मेडिएट किया ceasefire between India and Pakistan, जिसे हम कराची एग्रीमेंट के तौर पे कहते हैं। और क्या किया, दोनों कंट्री को अलाउ किया to retain control over territories held at that time, कि जो जहाँ पे है वो वहीं पे रुक जाए और उसके आगे ना बढ़े। और वहाँ से ही हम लोगों का एलओसी शुरू हो गया कि जो जहाँ पे है वो रुक जाए। इस सब के बाद जुलाई 1949 में क्या हुआ, हरि सिंह ने जो था अपना सारा बाहर कारोबार वो करण सिंह के ऊपर छोड़ दिया। करण सिंह भी हम मैंने एक एक पर्सनालिटी जो आप देख रहे हैं जम्मू कश्मीर की फेमस पर्सनालिटीज़ वो बताई है वहाँ पे, आप देख सकते हैं। शेख अब्दुल्ला के साथ तीन कलीग थे ऐसे जिन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के साथ डिस्कस किए प्रोविजन आर्टिकल 370 को लेके, जो आप लोगों ने पढ़ा है, जो अभी थोड़ी देर पहले अगस्त 5 को हटा है। तो ये प्रोविजन किसने बनाए थे या किसने डिस्कस किए थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के साथ, तो वो किए थे शेख अब्दुल्ला के साथ तीन कलीग्स ने। कौन से तीन कलीग्स थे और क्या डिस्कस किया था, ये सब हम पढ़ेंगे थोड़ा सा डिटेल में। लेकिन उस सबसे पहले आपको एक चीज़ बता दूं, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के मेन हैं बी आर अंबेडकर जी, वो इसके खिलाफ थे 300 आर्टिकल 370 के। क्यों खिलाफ थे, क्यों नहीं? अब आपको एक और चीज़ बता दूं, जो आपका इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट होगा, जो Formation Of Indian Constitution आपको एक ओवरव्यू मैम ने दिया है, उसके बाद जिस तरह से आपके आर्टिकल्स आए हैं वो सारा मैं कवर करूंगा। इसके बाद 1950 में क्या हुआ, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार हुआ, लेकिन इसके अंडर आर्टिकल 1 जो है उसमें कहा गया जो जे एंड के है वो as a state of India, लेकिन अब ये यूनियन टेरिटरी है। कब से बनी है यूनियन टेरिटरी अगर आपसे पूछा जाए तो वो बनी है 31 अक्टूबर से, जब शेख, अ, सरदार वल्लभ भाई पटेल का बर्थडे होता है तब। और आर्टिकल 370 को as a special status of J and K add किया गया, जिसमें आप लोगों को पता है कि किस तरह से चीज़ें होती थी। अब आर्टिकल 370 हट चुका है तो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए अब ये हिस्ट्री का पार्ट बन के रह गया है जे एंड के की। और इसके बाद 1951 में क्या हुआ, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी जम्मू कश्मीर की, the body responsible for creating the state constitution, all members belong to Sheikh Abdullah NC. तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। तो आज मैं लेक्चर ज़्यादा बड़ा डिटेल में आपको न-, और लेंथी ना हो जाए तो शॉर्ट में यहाँ तक रखता हूँ। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। आप लोग पढ़ें, आप लोग मेहनत करें, हम अपनी तरफ से कोशिश जो कर सकते हैं वो करते आ रहे हैं। आप लोग सिर्फ अपनी तैयारी पे ध्यान दें। मिलते हैं अब आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। आपको Motion टॉपिक के एमसीक्यूज भी जल्दी मिल जाएंगे। ओके गाइस, आज के लिए सिर्फ इतना ही।